Hey everyone, I hope you are doing good. So आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे about the question that is India a soft state or not. तो आइए इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं एंड हमें Gunnar Myrdal की जो थ्योरी है उसे जानना होगा, इन्होंने जो थीसिस दी है। तो इन्होंने एक बुक लिखी है एशियन ड्रामा एंड एंड इसमें इन्होंने स्टडी की है एशियन कंट्रीज़ की कि वहाँ पे क्यों पॉवर्टी है। तो ये टेन इयर्स के टर्म की स्टडी थी एंड इस बुक में इसी के बारे में दिया हुआ है। एंड ऑल्सो ये फेमस है for the concept of soft state जिसको इन्होंने यूज़ किया है for India. So yes, it is very interesting thesis and since it is regarding our country तो हमें जानने की ज़रूरत है कि इसमें इन्होंने क्या बोला है। तो सबसे पहले तो इन्होंने अपनी थीसिस में ये बताया है कि India will never be successful in eradicating poverty because of the elite class which will not want it to happen. तो इनका यही कहना है कि पॉवर्टी जो है कभी इरेडिकेट नहीं की जा सकती है India में एंड इसका सबसे बड़ा रीज़न है जो कि एलीट क्लास है वो नहीं चाहते हैं कि ये जो है पॉवर्टी जो है वो हटे। तो उसके बाद ये कहते हैं कि जो कैरिस्मेटिक लीडर्स हैं वो भी कहीं ना कहीं सक्सीड नहीं कर पाए हैं इस चीज़ में, क्योंकि India जो है एक soft state है। तो soft state का मतलब क्या होता है? तो soft state का मतलब है कोई ऐसा स्टेट जो कि लॉज को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाता हो एंड ऑल्सो वो सॉफ्ट हो ऑन the law breakers, मतलब ईज़िली जो है लॉ ब्रेक किया जा सके उस कंट्री में या स्टेट में। So next question is why India is soft state. तो इसका इन्होंने तीन मेजर रीज़न दिया है। जो पहला है it is corruption and ये प्रिवेलेंट है in bureaucracy and political class. Then जो सेकेंड रीज़न है it is Gandhi. तो इन्होंने बोला है कि जो इंडियंस हैं उन्होंने इंडिपेंडेंस ली थी थ्रू गांधीयन मेथड, तो इस वजह से India एक soft state है। तो गांधीयन मेथड क्या है? तो जो डिसोबीडियंस टू लॉ है, then जो एनार्की की बात की गई थी एज सेड बाय अंबेडकर, तो इन सभी के कारण जो है इंडियंस जो है उन्होंने इंडिपेंडेंस तो ली but it was due to disobedience of the law and there was an inherent legitimacy for not obeying the authority. तो इस तरीके से जो गांधीयन मेथड है ये प्रूफ करता है कि India जो है एक soft state है। Then third reason इन्होंने दिया है रिगार्डिंग इंडियन कल्चर। तो इसमें इन्होंने बताया कि जो India है वहाँ पे जो लोग रहते हैं वो बहुत ही ईजिली जो है रूल ब्रेक कर पाते हैं एंड जो सबसे ज़्यादा रूल्स और लॉज को तोड़ते हैं उन्हें ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है एंड जो लॉज नहीं तोड़ते हैं उन्हें कम रिस्पेक्ट मिलती है। तो बेसिकली कंपैरिजन हुआ है यहाँ पे कि जो लॉ ब्रेक करते हैं उन्हें रिस्पेक्ट ज़्यादा मिलती है। तो ये तीन रीजंस इन्होंने दिया है कि क्यों India को soft state कहा जा सकता है। सो now इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि आउटकम्स क्या होते हैं soft state के। तो जो सबसे पहला आउटकम है it is lawlessness. Obviously अगर लॉ को ब्रेक करना आसान है तो लॉलेसनेस आएगी स्टेट में। एंड then जो सेकंड जो आउटकम है it is corruption. तो ऑब्वियसली अगर लॉलेसनेस रहेगी तो करप्शन जो है ऑटोमेटिकली वहाँ पे प्रेवलेंट होगी।
तो ये जो दो आउटकम्स है soft state के इन्होंने बताया है। ऑल्सो ये, ये भी कहते हैं कि जो कैरिज्मेटिक लीडर्स हैं लाइक नेहरू, वो जो है एनफोर्स नहीं कर पाए लैंड रिफॉर्म लॉज को। तो ये एक दर्शाता है कि किस तरीके से India जो है soft state है और किस तरीके से India अपनी कंट्री में लॉ को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाता है। And this is the reason कि क्यों India में जो पॉवर्टी है वो इरेडिकेट नहीं की जा सकती है, because elite class जो है वो नहीं चाहते हैं कि ये ऐसा हो। सो, ये थीसिस थी Gunnar Myrdal की एंड आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। So thank you so much for watching.